जिस nitish kumar के लिए कभी chirag paswan संकट बना करते थे, वो nitish kumar इस बार chirag paswan के लिए न सिर्फ संकट बन गए हैं, बल्कि नीतीश के कारण chirag paswan की राजनीति खतरे में पड़ गई है। नमस्कार, The India Top देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ बिरजू सिंह। दरअसल बिहार की राजनीति की चर्चा इन दिनों देश भर में हो रही है। राजनीति को जानने समझने वाले लोग जानना चाहते हैं कि आखिर nitish kumar आगे क्या करेंगे, क्योंकि बिहार की राजनीति में जो राजनीतिक माहौल बना है, ऐसे में चर्चा चरम पे है कि nitish kumar 22 तारीख यानी राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम के बाद किसी भी दिन बिहार में खेला कर सकते हैं और जो आरजेडी सत्ता में है उसे विपक्ष में बैठाएंगे और जो भारतीय जनता पार्टी विपक्ष में है उसे अपना सहयोगी बनाकर सरकार चलाएंगे। ऐसे में अगर nitish kumar एनडीए में वापसी करेंगे तो सबसे ज़्यादा संकट किसके लिए बन सकते हैं, क्योंकि राजनीति को जानने समझने वाले लोग इस बात को मान रहे हैं कि एनडीए में सबसे ज़्यादा इन चर्चाओं से कोई बेचैन है तो वो नाम chirag paswan है। और नीतीश अगर वापसी करते हैं एनडीए में तो सबसे ज़्यादा संकट भी chirag paswan के लिए ही nitish kumar बनेंगे, क्योंकि चिराग की पूरी राजनीति nitish kumar के ऊपर टिकी है। नीतीश विरोध की राजनीति chirag paswan करते हैं। ऐसे में अगर chirag paswan nitish kumar को अपना बॉस नहीं मानते हैं तो फिर उनका राजनीति जो है वो the end हो सकता है, क्योंकि एनडीए में रहने के अलावा chirag paswan के पास एक ही रास्ता है, वो रास्ता भी काफ़ी डेंजर है। रास्ता है कि अपने छोटे भाई tejashwi yadav के साथ मिलकर चुनाव आगामी लड़े। ऐसे में अगर वो आरजेडी के साथ गठबंधन करते हैं तो फिर उनके लोग ही उनका साथ छोड़ देंगे। इस बात का डर भी chirag paswan को बार-बार सता रहा है, क्योंकि अगर आप इतिहास को पलटेंगे तो वो दिन भी आपको देखने को मिलेगा जब रामविलास पासवान और लालू प्रसाद यादव के साथ गठबंधन करके चुनाव लड़े थे और पूरा पासवान परिवार चुनाव हार गया था। मतलब कि जो रामविलास पासवान का वोटर है पासवान, वो कभी लालू प्रसाद यादव के वोट बैंक के साथ कंफर्टेबल नहीं रहा। यूं कहे कि पासवान वोट या तो जेडीयू के साथ या फिर भारतीय जनता पार्टी के साथ कंफर्टेबल होता है। ऐसे में अगर चिराग इतना बड़ा रिस्क लेंगे तो फिर उनके लिए लोकसभा का चुनाव जीतना सबसे बड़ा संकट हो सकता है। अगर वो लोकसभा चुनाव हार जाते हैं तो फिर chirag paswan की राजनीति का the end वहीं पे हो जाता है। राजनीति में उनका कोई अस्तित्व नहीं रह जाएगा, क्योंकि chirag paswan विरासत की लड़ाई लड़ रहे हैं और थोड़ा बहुत चर्चाएं भी होती है तो वो भी रामविलास पासवान के कारण, सांसद है इसलिए भी। लेकिन अगर ये सब कुछ नहीं रहेगा तो फिर चिराग की बातों को नोटिस भी कोई नहीं लेगा। और ये बात बखूबी chirag paswan भी जानते हैं और इसलिए भी chirag paswan की बेचैनी सबसे ज़्यादा बढ़ी हुई है। इसलिए chirag paswan मन ही मन प्रार्थना कर रहे होंगे भगवान से कि किसी प्रकार से nitish kumar की वापसी एनडीए में न हो। इससे एक नहीं कई नुकसान है, क्योंकि chirag paswan का जो बार्गेन करने का पावर है वो बिल्कुल ही कम हो जाएगा। nitish kumar के आने के साथ ही चिराग को Bharatiya Janata party automatic back foot पर ला देगी, क्योंकि nitish kumar का एक बड़ा दुश्मन में से एक chirag paswan भी है। ऐसे में भारतीय जनता पार्टी को जरूरत है nitish kumar की, ना कि chirag paswan की। chirag paswan को जरूरत है भारतीय जनता पार्टी की, ना कि भाजपा को जरूरत है chirag paswan की। ऐसे में चिराग भी इन तमाम चीज़ों को समझते हैं और इसीलिए राजनीति को जानने समझने वाले लोग इस बात को मान रहे हैं कि chirag paswan के पास सिर्फ एक रास्ता है जिससे वो लोकसभा भी पहुंच जाएंगे और उनकी राजनीति भी बच जाएगी। वो रास्ता है nitish kumar के सामने सरेंडर बोलने का। राजनीतिक तौर पर अगर वो सरेंडर बोल देते हैं तो फिर वो लोकसभा भी पहुंच जाएंगे और उनकी राजनीति भी बच सकती है। क्योंकि अगर tejashwi के साथ जाएंगे तो शायद वो परिस्थिति एक बार फिर से दोहरा सकती है जब रामविलास पासवान, उनका पूरा परिवार चुनाव हार गया था लालू प्रसाद यादव के साथ गठबंधन करने के चलते। तो इसीलिए यह डर बार-बार chirag paswan को सता रहा है कि मेरे लिए सबसे सेफ रास्ता है कि nitish kumar के सामने सरेंडर बोल दे और nitish kumar को स्वीकार करके एनडीए में रह जाए, यही मेरे लिए सबसे बेहतर हो सकता है। बहरहाल आपकी क्या राय है, आप अपनी राय को कमेंट बॉक्स में रखिए। अगर आप मेरे चैनल को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो कर लीजिए।